12 सितंबर के Gurukulprep Daily Podcast में आपका स्वागत है। अपडेट एक, नियुक्ति। Amit Shah को राजभाषा समिति पर संसदीय समिति के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुना गया। गृह मंत्रालय एमएचए ने एक बयान में कहा कि केंद्रीय गृह मंत्री Amit Shah को सर्वसम्मति से राजभाषा समिति पर संसदीय समिति के अध्यक्ष के रूप में फिर से चुना गया। यह निर्णय समिति की एक बैठक में लिया गया, जो नई दिल्ली में आयोजित की गई थी। नई सरकार के गठन के बाद राजभाषा समिति पर संसदीय समिति के पुनर्गठन के लिए यहाँ समिति की बैठक हुई। गृह मंत्री ने उन्हें सर्वसम्मति से दोबारा अध्यक्ष चुनने के लिए राजभाषा संबंधी संसदीय समिति के सभी सदस्यों का आभार व्यक्त किया। अपडेट दो, banking. Axis Bank ने सात दशमलव सात पाँच परसेंट तक की नई सावधि जमा ब्याज दरों की घोषणा की। Axis Bank ने Fixed Deposit एफडी के लिए अपनी ब्याज दरों में अपडेट की घोषणा की है। बैंक ने कहा कि 10 सितंबर से प्रभावी नई दरें आम ग्राहकों और वरिष्ठ नागरिकों के लिए विभिन्न जमा राशियों और अवधियों के साथ आकर्षक रिटर्न प्रदान करती हैं। पाँच करोड़ रुपए से कम की जमा राशि के लिए बैंक सामान्य ग्राहकों के लिए कार्यकाल के आधार पर तीन प्रतिशत से सात पच्चीस प्रतिशत तक ब्याज दरों की पेशकश कर रहा है। वरिष्ठ नागरिकों को तरजीही दरों का आनंद मिलेगा, जिसमें पाँच करोड़ रुपए से कम की जमा राशि के लिए तीन दशमलव पाँच प्रतिशत से सात दशमलव सात पाँच प्रतिशत तक ब्याज की पेशकश होगी। अपडेट तीन, पुस्तकें। केंद्रीय मंत्री NitinGadkari द्वारा रणधुरंधर Shahajiraje भोसले पुस्तक विमोचन। छत्रपति Shivaji Maharaj को दुनिया मराठा शासन स्वराज्य के संस्थापक के रूप में जानती है। हालांकि उनके पिता Shahajiraje के बारे में बहुत कुछ नहीं लिखा गया है, जिन्होंने उन्हें स्वराज्य स्थापित करने के लिए प्रेरित किया। पुणे के इतिहासकार अमर युवराज दांगत ने इन कमियों को दूर करने की कोशिश की है। Shahajiraje के जीवन पर 10 साल तक शोध और अध्ययन करने के बाद उन्होंने रणधुरंधर Shahajiraje भोसले नामक पुस्तक लिखी है। पुस्तक का विमोचन केंद्रीय मंत्री NitinGadkari ने नागपुर में अपने घर पर किया। इतिहासकार लेखक अमर युवराज दांगत और सागर राज बोड़गिरे मौजूद थे। अपडेट चार, निधन। AIRBEA के अध्यक्ष Ajit Subedar का तिहत्तर साल की उम्र में निधन। अखिल भारतीय रिजर्व बैंक कर्मचारी संघ AIRBEA के अध्यक्ष Ajit Subedar का हृदय गति रुकने के बाद कोकिलाबेन अस्पताल में निधन हो गया।
तिहत्तर वर्ष की आयु में उन्हें हाल ही में तीव्र ब्रोंकाइटिस के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया था, लेकिन बाद में हृदय संबंधी जटिलताओं का विकास हुआ। आरबीआई कर्मचारियों के एक अनुभवी नेता सूबेदार ने प्रबंधन के साथ कई बैठकों का सफलतापूर्वक नेतृत्व किया और हजारों कर्मचारियों के लिए बेहतर वेतन और बेहतर काम करने की स्थिति के लिए बातचीत की। एसोसिएशन की सबसे बड़ी इकाई के नेता के रूप में सूबेदार को 2013 के कोलकाता सम्मेलन में इसके अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। तब से वह AIRBEA के कार्यक्रम का संचालन कर रहे थे। अपडेट पाँच रैंक और रिपोर्ट। औद्योगिक श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक जुलाई 2024 के लिए बढ़कर एक सौ बयालीस दशमलव सात हो गया। श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा जारी आंकड़ों के अनुसार जुलाई 2024 के लिए औद्योगिक श्रमिकों के लिए अखिल भारतीय उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सीपीआईआईडब्ल्यू एक दशमलव तीन अंक बढ़कर एक सौ बयालीस दशमलव सात हो गया। जुलाई 2024 के लिए वार्षिक मुद्रास्फीति पिछले साल के इसी महीने के सात दशमलव पाँच चार प्रतिशत की तुलना में घटकर दो दशमलव एक पाँच प्रतिशत हो गई। ईंधन और प्रकाश और कपड़े और जूते इस साल जून की तुलना में सपाट रहे, जबकि पान, सुपारी, तंबाकू और नशीले पदार्थ जून में एक सौ इकसठ छह से बढ़कर एक सौ बासठ हो गए और खाद्य और पेय पदार्थ जून में एक सौ अड़तालीस दशमलव सात से बढ़कर एक सौ पचास दशमलव चार हो गए। अपडेट छह विज्ञान और प्रौद्योगिकी। Hyderabad के निकट महत्वाकांक्षी AI City में आएगा World Trade Centre. तेलंगाना सरकार ने Hyderabad के पास प्रस्तावित AI City में World Trade Centre की स्थापना के लिए वर्ल्ड ट्रेड सेंटर्स एसोसिएशन के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं। AI City में डब्ल्यूटीसी में एआई और उभरती प्रौद्योगिकियों में सबसे आगे फर्मों को रखने के लिए एक मिलियन वर्ग फुट निर्मित स्थान होगा। आईटी और उद्योग मंत्री डी श्रीधर बाबू के कार्यालय की ओर से जारी एक विज्ञप्ति में कहा गया है, यह वैश्विक एआई डोमेन के क्षेत्र में सबसे बड़ी क्षमता निर्माण पहलों में से एक है। डब्ल्यूटीसी AI City की स्थापना भी तेलंगाना के बढ़ते वैश्विक प्रभाव का एक संकेतक है। अपडेट सात खेल। Syria ने चौथी IntercontinentalCup फुटबॉल चैंपियनशिप में जीत दर्ज की।
भारतीय फुटबॉल टीम की तीसरी बार IntercontinentalCup खिताब जीतने की उम्मीदें टूट गईं क्योंकि वह तीन देशों के टूर्नामेंट के आखिरी लीग मैच में Syria से शून्य से तीन से हार गई। जीएमसी बालयोगी एथलेटिक्स स्टेडियम में Syria के लिए महमूद अल असवद और दालेहो मोहसेन ईरानदुस्त ने सातवें और सतहत्तरवें मिनट में गोल दागकर घरेलू दर्शकों का दिल तोड़ दिया, जबकि इंजरी टाइम में पाब्लो सब्बाग का हमला Syria के प्रभुत्व को रेखांकित करता था। इस परिणाम का मतलब हुआ कि मनोलो मार्क्वेज ने इगोर स्टिमाक की जगह भारत के मुख्य कोच के रूप में अपने कार्यकाल की शुरुआत निराशाजनक तौर पर की। अपडेट आठ खेल। Deepali Thapa ने रचा इतिहास, बनी पहली स्कूली चैंपियन छात्रा। युवा मुक्केबाज Deepali Thapa पहली स्कूली छात्रा चैंपियन बनी, जहां भारत ने संयुक्त अरब अमीरात के अल ऐन में एशियाई चैंपियनशिप में सात महिला खिताब जीते। 33 किलोग्राम वर्ग में प्रतिस्पर्धा करते हुए थापा ने सेमीफाइनल में कजाकिस्तान की अनेलिया ओरदाबेक को हराया और फाइनल में यूक्रेन की ल्यूडमिला वासिलचेंको पर हावी हुई। उन्होंने बेहतर तकनीक और नियंत्रण का प्रदर्शन करते हुए खिताब का दावा किया। भारत का शानदार प्रदर्शन जारी रहा और भूमि ने 35 किलोग्राम भार वर्ग में कजाखस्तान की एस्सेल जालिम्बेकोवा को हराकर पहला स्थान हासिल किया। निश्चल शर्मा ने 37 किलोग्राम वर्ग में यूक्रेन की मारिया मत्सियुरा पर रणनीतिक जीत से भारत की पदक तालिका में इजाफा किया। अपडेट नौ शिखर सम्मेलन और सम्मेलन। वैश्विक IT outage के बाद Microsoft ने साइबर सुरक्षा शिखर सम्मेलन की मेजबानी की। Microsoft ने जुलाई में क्राउडस्ट्राइक सॉफ्टवेयर अपडेट के कारण एक विशाल वैश्विक IT outage के बाद साइबर सुरक्षा प्रणालियों में सुधार पर ध्यान केंद्रित करने के लिए अपने रेडमंड, वाशिंगटन मुख्यालय में एक शिखर सम्मेलन आयोजित किया। बैठक आउटेज के दौरान उजागर की गई कमजोरियों को हल करने की दिशा में Microsoft का पहला महत्वपूर्ण कदम था, जिसने उद्योगों में संचालन को बाधित किया और अनुमानित 8.5 मिलियन विंडोज उपकरणों को प्रभावित किया। क्राउडस्ट्राइक के असफल सॉफ्टवेयर अपग्रेड के कारण 19 जुलाई को वैश्विक आउटेज ने एयरलाइंस और हेल्थकेयर से लेकर banking तक के उद्योगों में बड़े व्यवधान पैदा किए। अपडेट 10 नियुक्ति। नेपाल के सैन्य नेतृत्व के लिए नए सेना प्रमुख ने शपथ ली। राष्ट्रपति रणचंद्र पौडेल ने नवनियुक्त सेना प्रमुख कोएस Ashok Raj Sigdel को शपथ दिलाई। राष्ट्रपति शीतल निवास के कार्यालय में आयोजित एक विशेष कार्यक्रम में नवनियुक्त कोएस ने नेपाली सेना के सर्वोच्च कमांडर राष्ट्रपति के समक्ष नेपाली सेना के 45वें कोएस के रूप में पद और गोपनीयता की शपथ ली।
इस मौके पर उपराष्ट्रपति राम सहाय प्रसाद यादव, प्रधानमंत्री के पी शर्मा ओली, मुख्य न्यायाधीश Bishwambhar Prasad Shrestha, speaker Devraj Ghimire, national assembly के अध्यक्ष नारायण प्रसाद दहल मौजूद थे।